नमस्कार दोस्तों मेरा हुल सिंग एक बाप फिर से आप सबी का स्वागत करता हूं मिशन ग्यान के यूटूब प्लेटफॉर्म पर कैसे हैं बालक बाली को आई होप एक दम बढ़िया होंगे मज़े में होंगे और जगास होंगे तो भाई साब आपन लेका एवरेज तभी आपके समझ में आने वाला है तो इससे पहले वाला पार्ट जरूर देखके हैं तभी आपको आज वाले पार्ट समझ में आएंगे तो यह बिना किसी दिरे के शुरुआत कर देगा लास्ता दिखना विकॉज यह वीडियो सिर्फ और सिर्फ आप ही के लिए है आप ही क्या समझाय था मैंने समझाय था कि हमें किस तरीके से करना है हमारी अपरोच दूसरे से क्या हो नीचे डिफरेंट हो नीची है मैंने आपको इतना समझाय था प्यारे बालक बाले कहूं कि इन में सबसे चोटा नंबर कौन सा बोले सा 32 और सबसे बड़ा नंबर 55 यानि जो इवरेज होगा वो 32 से बड़ा होगा 55 से चोटा होगा यह बात आपको एकदम कंफर्म हो जानी चाहिए इसके बाद मैंने आपको बताया था कि इन में से ना यह जो नंबर जितने भी गिवन हो ना उन में से एक नंबर तो ऐसा जरूर लो जिसको अपन ओवराल एवरेज मा को आने वाज शाब 36 मैंने और एकदम बढ़िया कोई दिक्कत नियिंए अब मैं करय रहा हूँ प्यारे वालग वाली को मैंने काम किया मैंने काम किया हुँ है मैं इसको 42 को क्यों माना फरिुई यह रहा हैстрой कोई लिसके नहीं है 45 से 42 कितने का cevी कर दिक्कत कोई धिक्कत और यहां तो डेविशन आय नहीं मैंने सबसे बढ़िया हो Go Yeah सबसे बढ़िया हो सिक्षित और मैंने के लिए अजम बढ़िया कि इन्यासर स्केमिन कि और मैंने सबसे स्क्राइब अपने को क्या करना है हमें अब डेविशन को धारों कि कौन से कमाया तक है कि मैं माइनस का 16 यानि overall deviation कितना आ गया 0 यानि मैं क्या बोल सकता हूँ मैं ये बोल सकता हूँ या चिला चिला कि जो उमने average लिया था 42 is the correct है option number B बात clear बोले सर एकदम के लिए दांस जुनना देखो average का मतलब ही कि बाता है देखो 10 है इधर सर एक पीस है इसका average कितना है कि सर पंद्रह आ गया कहना है मतलब कहने डेविशन देखना यहां डेविशन कितना है माइनस का पांच इधर कितना है प्लस का पांच जहां डेविशन जीरो होता है उसी तो अपन average बोलते ना भाई तो average कितना के अपना 42 बात क्लियर है के नहीं बोले साब एक दम क्लियर मैंने का आगे बढ़ जाओ बिल्कुल आगे बढ़ो next question आपके सामने क्या कह रहा है पहले 100 धनात्मक पूर्णांकों का average क्या नहीं फर्स आपके सपास नंबर से 100 उनका पूछ रहा है इंका average क्या है देखो साब सीधी सी बात है अगर आप से पूछ रहा है ना फर्स आपके 100 नंबर तो आपको मुझे समझानी पड़ेगी आपके एक के बात क्याएगा दो दो के बाद तीन तीन के बाद चार्याने लगाता होंगे क्या बिल्कुल होंगे अपको याद है वो चीज है कौनसी वाली जब मैंने को कल पड़ाई थी कि भाईया जब भी एपी बंद रही हो तो फर्स लास्ट डिवाइड वाइट टू कर देते हैं हमारा average आ जाता है तो यह पहला नंबर कौन सा होगा ठीक है और लास्ट हो जाएगा 50.5 मैंने का हाँ या ना बोले सर एकदम हाँ ऑप्शन नंबर डीजदा करेक्ट आंसर बात क्लियर है क्या बोले सर एकदम क्लियर मैंने का आगे बढ़ें सब बिल्कुल आगे बढ़िए अब अगला question को आप से बोल रहा है question आप बोल रहे है कि 8 10 12 14 16 18 का average क्या first and last कर सकते हो मैंने का एकदम बढ़े divide कर दोगे two कर दोगे फिर आप क्या कर सकते है एपी वाला system लगा सकते हो बोले सर एकदम बढ़िया है ठीक है तो वह इन questions को आप कितने सारे तरीकों से solve कर सकते हो लेकिन कौन सा method आपके लिए the best रहने वाला है वो कौन decide करेगा वो आ एक और तरीका लगा सकते हैं कौन सा वोले सर हम लगा सकते है डैवीशन वाला इसमें से किसी एक को एवरेज मालो निकाल लो वह से भी हो जाएगा वह करने के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं लेकिन सबसे best कौन सा होगा वो हमारे लिए बहुत important रखता है चलो साफ एट एं एक दम बढ़िया कितना हो गया वह एक दम बढ़िया कोई दिक्कत नहीं चलो साथ आप याद करो उस कहानी उस किसे को जब मैंने आपको कहाता कि यह एप बन रही है आप बन रही है फिर क्या करते हैं भाई साथ जो बीच वाला नंबर होता है वही आपका एवरेज होता है इतर कितने नंबर है total 6 तीन इदर बीच में घाएगा 12 और 14 के बीच में 13 मैंने जोक्ष करने जरत निया कि जोड़ा करने की ज़रत निया यह लो आंसर आपके सामने आगया कितना 12 option number B समझ गए के नहीं समझ गए बोले सर एक डम समझ गए आगे बढ़े हैं के लिए कोशन की तरफ मैंने का यह लो साब आजो एक से लेके 1001 तक की odd numbers का average पूछ रहा देगो सब्सक्राइब करेंगे तक बिलकुल करना है तो भया क्या हो गया मुझे बताना अगर सारी की सारी odd numbers से तो लगाता रहेंगी एक के तीन, तीन के बाद पांच, पांच के बाद साथ बिलकुल बनेगी यानि लगातार आपकी बनती जा रही है कौन सा formula first plus last divided by two यानि कितना हो जाएगा या first plus last divided by two करतो कितना हो जाएगा 1002 divided by कितना हो जाएगा टूल कितना हो जाएगा 501 is the correct answer कहा नज़र आ रहा है सार option number C के अंदर नज़र आ रहा है और यही हमारे इस question का एकदम correct answer है और यह जो questions है ना मैंने नहीं बनाए आप उठा के देखना आपके previous series में आपको ऐसे questions देखने को बरपूर मिल जाएगे आते ही आते हैं आगे वर्देश आप 1,3,5,7,9,11,13 का average क्या है अब इस question को हम कितने सारे तरीकों से कर सकते हैं जैसा आप कंबन करें वैसे निप्टाओ आप सब सब क्या कर सकते हो डिवाइड कर सकते हो कितने numbers हैं दूसरा क्या क्या कर सकते हो भाई आप deviation ले सकते हो किसी का भी एक average मानलो और उससे comparison कर तो उस सब कुस तो मैंने आपको पढ़ा दिया कोई फर्मूला फर्मूला लगाने की जरूरत नहीं है इदर भटकने की कहीं है वाव शकता नहीं है आपको जो आपको था जिया जरू आपको सिक्षा दी जा है जोब पढ़ाया जा रहा है उसको है उसको ग्रहेंड करो और समीज के साथ ग्रहेंड करो आपका बेड़ा पार है यह मैं आपसे लिखके दे रहा हूं आपको देख लेना उठागे ऐसी कोशन देखने को मिलने वाले हैं आपको आजाओ साब next question की तरफ बढ़ते हैं 1 से लेके 10 तक की numbers का average क्या ओ क्या 1 से लेके 10 तक की जो numbers से उनके स्क्वेर्स का average क्या होगा यह लोगो साब कैसे निकालेंगे प्रसर हमें याद है मैंने का कौन सा formula n प्लस 1 2n प्लस 1 divide by कितना वहले 6 मैंने का रखो value n की value कितनी यह सब 10 है यानि 10 प्लस 1 कितना होगा 11 और 2n कितना हो जाएगा यानि 10 इंटू 2 20 प्लस 1 कितना हो जाएगा 21 divided by कितना हो जाएगा 6 काटो पीटो किस से 2 से कितनी बार 3 से कट रहा है 2 बार 3 से कितनी बार 77 divided by 2 यानि कितना आजाएगा आप बोलो जाएगा 38.5 मैंने का येलो साब कानी खतम पैसा हजम येलो साब option number 20 दा correct answer हाँ या ना अपने इस सब पढ़ाता है कि नहीं पढ़ाता बोलो साब बिलकुल पढ़ाता काम आ रहा है कि नहीं आ रहा बिलकुल आएगा पढ़ेंगे त आंसर देदेंगे भाई साब 101 बटा दो 50.5 मलब जो मरजी पढ़ेगा वो आंसर देदेंगे कंसेप्ट क्लियर नहीं है और आपके हमारे कंसेप्ट क्या है एक दम क्लियर नहीं है हम सोचेंगे समझेंगे विचारेंगे बातों को बोलो सार कैसे मैंने का देखो साब मैं numbers ल 3, 5, 7, 9, कोई दिक्कत किसी को हम concept लिट अफ करेंगे वाई साब हमें कोई करना ही नहीं है ना किया था ना करेंगे चलो साब मैं आपको बोलूं कितने number 10 number इन 10 number में से odd numbers कितने या नहीं विश्व नमबर कितने 1,2,3,4,5 और even numbers कितने 5 यानि क्या हमें क्या मत मिलता है इस च ऺई दसाउत होंगे आख में आभें बैया आपके या औने जए मने वाले हैं और रहने मैं आउर और आपके औशेन दम भड़या और आपसे पूछा क्या है पूछा क्या रॉत dips आपकी 100 तक की जितनी बी अच नमबर से उनका अवरेस के तो तो चैसे पता है है हमें पता है कैसे पता सकते हैं कि जितनी नंबर होंगी वही हमारा क्या होता है कितनी नंबर से 50 आंसर कितना गया 50 option नंबर सी पैन चलाने की जरूरत नहीं पढ़ने वाली आपको concept गिया रखो कल वाली क्लास लेके बैठो कोई मलब किसी तरह की कोई जरूरती नहीं पढ़े अब इस question को भी करने से पहले है मैं आपको एक concept बताता हो बहुत प्यारा सा व्यासर क्या मैं नंबर लिक रहा हूँ मैंने लिख एक ठीक है मैंने लिख दो तीन चार और पांस ठीक है और मैंने बोला कि से कितना है रख एवरेज कितना है थीं अब मैं आपको बोल रहूं कि इस एवरेश के इधर कितनी नंबर से फुरसर दो नंबर से एवरेश के इधर कितनी नंबर से फुरसर दो नंबर है अब मैं आपको बोलू कि भाई साब आपको जाना बड़ी नंबर की तरफ जाना है तो बड़ा नंबर की तरफ होगा छोटा नंबर की तरफ होगा अब मैं वहाई में जो नमबर्स वाइबन करते हैं? वह 25 दो वहाई जहाने का कंदोद ब बता है तो हम क्या कर सकते हैं? अगर अपने को average पता है, तो हम आगे भी जा सकते हैं, और हम पीछे की तरब जा सकते हैं, लगातार numbers से हैं, अब लगातार numbers तीन तरह के सो सकते हैं, एक तो आपको लगातार दे दिया, दूसरा होता है आपके odd numbers दे दे, जब odd numbers दे देगा, तो एक number से दूसरे number पर जाने के लिए प्लस टू करते हैं और पीछे आने के लिए माइनस टू करते हैं सेम कहानी जब आपको इवन नमबर देदेगा तो एक इवन से दूसरे इवन नमबर जाने के लिए प्लस टू करते हैं और पीछे आने के लिए माइनस का टू करते हैं वह लिए सर बात क्लियर मैंने का ए तहीं में नंबर अपने सामने अब कितने नंबर वच्छा है उलसा थे इधर और याणी मुझे कह घाना है बड़े नंबर की तरफ जाना है तो मैं तो इदर ही जाऊंगा ना यानि कितने नमबर और एड करने हैं मुझे 18 नमबर और यह सारे नमबर क्या है लगाता रहें इनमें गैप कितना का है प्लस वन का गैप है यानि 54 प्लस 18 कितना का है 72 इस दा करेक्ट आंसर कोई फॉर्मुला यूज किया गया इसमें पता नहीं कौन-कौन से तो फॉर्मुले लगा देते आपको बुक्स के अंदर मिल जाएंगे को इसका यह फॉर्मुला इसका फ्लाना इसका डिम का रेट मलब जीके बना दिया मैस को जीके नहीं है भाई इसको मैस ही रहने दो और मैस ऐसी होती है ठीक है आगे बढ़ें नेक्स कोशन की तरफ नेक्स कोशन देगा आप से कह रह आप प्र आप से कहता सबसे बड़ा उस तर फन रिस चोटा उल्टा चलते हैं उसके अन्हें उसका प्लियर एकदम क्लियर सब कहुं से बढ़ें 走 вторे कया यहँ है 50 बन आगया मैंने का एकदम बढ़िया इस से जस पहले कौन सा नमबर आएगा सर 50 आएगा कि नहीं आएगा विश्च क्छार नमबर बन गया तो यह आपका average आगे है बीच में कहीं अगर मुझे जाना है तो इससे पहले जाना है तो इससे पहले कौन सा 50 फिर मुझे किस पजाना even numbers पूर जाना है क्यों जाना है question ने बोल रखा है मैं थोड़ी ना बोल रहा हूं जो question बोलेगा मैं तो उसके according चलता हूं तो यही तो answer है ज्यादा माथा पच्ची करने की क्या जरूरत है आपको पूरा multiplication करने की क्या जरूरत है अगर चार सेकेंड भी बचारे तो बचाओ ना यारो काम आएंगे आपके एक जी के question निप्टा दोगे और एक question आपको इधर और इधर कर सकता है तो आपके उपर आप क आपको आगे बढ़िए 113 से 159 तक की odd numbers का average क्या है देखो फिर मैंने वही चीछ समझाई न आपको यहां क्या रहा है तक का मतलब क्यों होता है हमें वह जो numbers से include करनी है इस बात को समझो और answer देने की कोशिश करो कि भाई आप कहां बैटे हो offline class के अंदर बैटे हो आपके सा बहुत आगे बढ़ता जाएगा बात क्लिए रहा हम छोड़े जोड़े questions करते हैं हमेशा अपना एक pattern fix है शुरू में आसान फिर difficult फिर difficult फिर तो ऐसे question जो हिलते तक नहीं है लेकिन वह कब कर बाते हैं जब हुमारा base बहुत अच्छा होता है तो अभी base को क्या करो एक्तम clear क क्या है क्योंकि इनमें gap क्या है इक वाले बात क्लियर रहे है बुले सार एकदम clear है बात क्लियर बुले साब एकदम clear मनेगा आगे बढ़ें बिलकुल आगे बढ़ें नेक्स कोशन को आप से कर रहा है 41 लगातार विशम संख्याओं का average 49 है लगातार ओके ओके और आपस लगए सबसे बड़ी संख्या आपस पूछ रहा है इस कोशन को आप खुछ से ट्राय करो मज़ा आएगा दीको देखो साब कैसे question solve करेंगे आपके पास 41 आपके पास numbers हैं लगातार है बाई साब और नमब 41 है एक नमबर हो गया 49 तो भाईया कितने नमबर बचे आप बोले साब 40 नमबर बचे 20 नमबर इधर जाएंगे और 20 नमबर इधर जाएंगे बोले सार एकदम भड़िया कोई issue नहीं है अब यह number है कैसे बोले सार यह क्या है लगातार आपके odd numbers है यानि हर एक odd number के बाद कितने का gap 2 का gap तो मुझे अगर आगे की तरफ जाना है तो भाईया मुझे कितना आगे जाना पड़ेगा 20 नमबर सो और 8 करने पड़ेंगे और हर नमबर में कितने का gap पर है तो सबसे बड़ा number कितना हो जाएगा आप बोले सार 89 हो जाएगा का नजर आ रहा है सा option number B में 14 लगाता सम संख्याओं का average दे रखा 107 तो आप से पूचरा भाईया सबसे छोटा number क्या होने वाला है निप्टाएंगे इस question को वैसे निप्टा दो मैंने कर लाओ सल्टा देते सब आपने हुकम दिया और सल्टा है आप उनने question को देखो एक ची समझना मैंने आपको number दे डो सास लगाता नंबर है 2 हो छार छहार अठा बारार और इसके बादे चाहुदा टेक हैं इन के बीच के भी सकाइबरेज जांगा इनके बीच के सबसे चाहरा है। अब मुझे अगर मुझे सबसे च्छोटा नंबर है तो मैं क्या कर सकते नूबर और याई कितना कर देंगे च्छे और आप यह करणा डोकि तो नंबर एक य्वन से एक लिएन जाने चार पीछे जाने तो माइनस कर देए 6 माइनस 4 करें कितना जाएगा टू आगे जाएंगे तो यह प्लस कर देंगे बात क्लियर बुले सार एक दम क्लियर यानि आपको मालूम है कि लगाता आपके नंबर से हैं और इसका एवरेज कितना रहा है 107 तो जस्ते पहले कौन सा नंबर होगा 106 अब आपसे बुझान सबसे चोटी संक्या देखो 14 नंबर से यह बीच वाला नंबर हो गया तीन नंबर जो ने रहे तो भाईया एक नंबर देखो इधर आ गया 108 ठीक है इसके जस्त बाद वाला इसके बाद कितने नंबर बचेंगे 6 इधर कितने बचेंगे यानि 6 इंटू कर देंगे बाई साफ 2 कर देंगे यानि कितना हो जाएगा 12 12 माइनस करोगे कितना आंसर आजाएगा आपका 94 और यही हमारे इस कोशन का करेक्ट आंसर है option नंबर बात क्लियर है ना अगर साब 106 इसके बाद कौन सा आएगा बाई साब 104 फिर 102 फिर 100 आएगा फिर 98, 96 फिर 94 ऐसे तो जाएंगे थे बिल्कुल जाएंगे श्य नंबर इधर जाएंगे श्य नंबर इधर जाएंगे बात क्लियर बोले सारे एकदम मनेने का कोई दूखडर्द पीडा क्ता ल overeo so प्रेशानी हो जाए आगे बढ़ते हैं साब नेक्स कोशन की तरफ अब जो इसका आंसर कमेंड में देखे बताएगा सबसे पहले बाई उसके लिए पांच वर वाली डेरे मिल आने वाली तुरंत आएगी फटावट तो आपको क्या करना है वीडियो को पॉस्ट करना है ट्राय करना है कोशन को सॉल्व करने की बताऊ सापके आंसर आएगा फटावट से देखो हम इस कोशन की तरफ नहीं जाते हम जाते हैं वहां से बहुत बै इससे का हो जाए इसी हो जाए तो आप कैसे करेंगे लिए नंबर टू फोर एकदम बढ़िया ठीक है फिर मैंने नंबर ले लिए बहिया टैन ट्वैल फॉर्टीन और इससे एकदम बढ़िया कोई दिक्कत ठीक है कोशन ने क्या पूछा वह देखते है पन अच्छा सबसे मुझे सिर्फ इतना सा पता हो एनका एकदम बढ़िया कोई आगए निया और आगे आप Canty सबसे चोटा सबसे बढ़ा सबसे चोटा सबसे बढ़ा इनका सम पूच़ा वह सम करो कि नमबर आजाए और हमें पता ही नहीं है कि यसने फिर्ट rend लगाता रही है लगाता है अगर तू start बता देगा तो फिर भी हम caution को solve करने कोशिश करेंगे लेकिन तुने start ही नहीं बता है भाई आप क्या करें तो भइया आप क्या करेंगे सब आपके सामने आने है यहां average कितना है 5 है इस average को 2 से multiply करें क्या siar कितना आरा है 10 आ रहा है मैंने खा रहे भाई गजब हो गया रुको ज़रा सबर करो यहां भी देख लेते हैं यहां कितना रहा भाई है 13 एवरेज है 2 को मल्टिप्लाइ करो कितना रहा 26 रहा रहा मैंने खा भाई बन गया result एकदम ताजा ताजा अब क्यों गवराना हवाई यहां दुनिया क्या करती है result बना के question देती है हमने भाई यहां example किया और फिर उस तरह में क्या दिया भाई साब result दिया बात clear वाई सार एकदम clear हम तो क्या है भाई साब दूसरों से एकदम different है हम पहले क्या बनाएंगे question से result बनाएंगे फिर अपन question को solve करेंगे क्या result डिकला कि कभी भी इस तरह के questions आजाएं आपके सामने रियान से देखना सबसे बड़ी और सबसे छोटी numbers का sum आप से पूछ रहा है तो जो average है उसको किस से multiply कर दो टू से multiply कर दो इस average को किस से multiply कर दो भाई साब टू से multiply कर दो question एक second का हो गया के नहीं हो गया मैंने आपको बोला था इस question में आपके एक second से ज्यादा time लगने नहीं दूंगा मेरा वादा है आपसे देखो मैं अपने वादे पर खरा उतरा के नहीं आपको खुद को बता लग जाएगा और यहीं कहां से आती है common sense की बात है common sense कब आएगा जब कल वाली क्लास इसलिए मैं बोलता हूं भाई मेरी स्टार्टिंग की बेसिक क्लास है न वह ज़रूर लिया करो तभी आपको चीजें एकदम समझ में आएंगी चलो साब कितना वह यह 167 इन्टू टू करो कितना आगया 334 एक सेकेंड में आंसर खतम पैसा हजम बात क्लियर है क्या पुले सार एकदम क्लियर मनें आगे बढ़ जाओ इससे आसान मिलेगा क्या सवाल ही नहीं कि मिल जाए आपको इससे आसन मिली नहीं सकता डूंड लो मैं कहाँ आप से क्या रहा है 100-200 तक के बीच की सभी संक्याओं का एवरेज क्या है जो 13 से डिवीजेवल है यानि आपसे बोल रखा है ऐसे नमबर्स लेने हैं जो 13 से उनका पूरा पूरा डिवाइड जाता हो लेकिन कौन से बीच के यानि हमें इन दो नमबर्स को इंक्लूड नहीं करना है अब हमें थोड़ा टेवल का पता होना चाहिए और मुझे लगता है और उमीद भी आपसे कि अगर आप कंप्टिशन एक्जाम की त्यारी कर रहे है तो एटलिस बीस तक की टो टेवल आपको याद होगी होगी याद करो इस 13 की टेवल को सब से जादा टीचर अंसे क्या ही पूशता था ना 13, 17 और 19 यह टेवल ऐसी थी जो भाई टीचर पूशता ही पूशता था रो आदी से जादा क्लास को नहीं आती ठीक है लेकिन अब आपको आनी चीए अच्छा मुझे बताओ तेरा के जस बात कौन सा ऐसा नंबर है जो 13 से पूरा पूरा डिवाइड जाता है वो सर 104 मैंने एकदम बढ़िया 13 into 8 कितना होता है 104 और यहाँ पर लास्ट नंबर कौन सा है जो 200 सो से दो सो के बीच जाना है वो कितना है 195 एकदम बढ़िया अब देखो एक शी समझना क्या ह हर एक नंबर 13 से विल्कूल होगा यानी हर एक नंबर में 13 का गयप होगा विल्कूल होगा 13 26 बहुत से 39 फिर टो 52 जैए क्या लगातार बन रहे क्या वह सा बिल्कूल मन रहा है धिल्कूल बन रहा है तो AP का आवरेज कैसे 1st plus last divided by 2 बात क्लिया है इलो साथ डिवाइड बाइ 2 कर दो प्लस करके मैंने का इलो साथ कर दिया आप कई लोगो ओने सर ये 195 क्यों लिया मैंने का कोई बात नहीं मैं और आपको बहुत अच्छे समझा देता हूं वो अच्छे समझाना आपके अच्छे समझ में आना ची दुबारा कहीं देखने की ज़रूरत नहीं है थर्टीन बंजा थर्टीन कितना हो जाए 70 यानि अगर आपन 5 माइनस करते हैं 200 में से तो नंबर आपके क्या होगा डिवाइड होगा 13 से पूरा-पूरा पूरा एकदम कर देते हैं 299 डिवाइड बाइट इतना आ जाएगा 300 से करते हैं तो कितना आ जाएगा 149.5 और करेक्ट आंसर हां या ना पूरा सर एकदम क्लियर कोई दुखदर बढ़ेशा नहीं चोड़ी जोड़ी बात हैं उनका ध्यान रखने आंसर आ जाएगा चले साब आज का लास कितने नाइन देखो हैं घ्यान से देखो एक दो तीन चार पांच छे साथ नो नाइन के एवरेज में कौन सा नंबर नहीं है बहुत अल्टीमेट कोशन एक दम लल्लन टॉप कोशन है आप मेंसे कोई है जो इस कोशन का आंसर देने की कोशिश कर सकता हो सबसे पहले आपको क आट बार फिर 8 बार फिर 9 बार यानि total कितने नंबर होगे आप रहे तक जा रहा है कितने नंबर होगे अच्छा मुझे इनका एवरेज निकालना है तो average कैसे निकालता हूं मेरे पास अब मुझे सिर्फ इतना सा बताओ प्यरह बालक बालिक एक छोटी सी चीज में आपस प 6 plus 4 को add किया by 2 कर दिया answer same आ गया अगर मैं इसको ऐसा चाहूं कि 2 से कितनी बाद 3 times और 2 से कितनी बाद 2 times इन दोनों को add कर दो तो भी क्या 5 आएगा क्या वो सब बिलकुल आएगा वो सब बिलकुल आने वाला है मैंने का एक दम बढ़िया कोई issue नहीं है तो एक चीस समझ गया आगई कहा आपके चाहे आपको टुकड़ों में तोड़ो इसको चाहे एड़ करके तो तो चाहे अलग तोड़ तो उससे कोई फरक नहीं पड़ेगा मैंने का एकदम बढ़िया अब यही काम अपने को क्या करना है यह करना है नाइन का डिवाइड करो तो बहुत बड़ा number बन जाएगा फिर उसमें 9 का डिवाइट लगा अलग अलग नबर से चलो तो हम बहुत आजी हो जाएगा तो भी यह हम डिवाइड लगाने कोशिश करते हैं अब 9 का डिवाइड ही क्यों लगा रहे हैं को यह नमबर कितने नुए तो है तो जितने मैंने बहुत अच्छी बात है जब 5 बार 9 होगा तो डिवाइड लगाएंगे 9 का 1 1 1 1 1 1 मैंने बहुत बढ़िया इस से आसान कौन समझाएगा आपको ठीक है यह करने की जरूरत नहीं होती है मतलब आप कमेंट करो इन ही कि हमें कोई डाउट रहे गया मैं ऐसा कोशिश करता हूँ कि बहुत को कि आप तक कोई डाउट नहारे चलो साब अब इन सब को एट करो कितना जाएगा इसने सबस्ट ब अब ऐसे पर ऐट फूर फरे थर टू इसने कोश्टे में कि पूछा किनके एवरेज में कौन सा नमबर नहीं भी है, दो भी है, तीन भी है, चार भी है, पाँच भी है, चार भी है, पाँच भी है, नो भी है, कौन सा नमबर नहीं है, जीरो नमबर नहीं है, यानि यही हमारे इस question का क्या है, एक दम correct answer है, बात clear, तो भाई देखो कितने जबरदस questions थे आज, कल थोड़ा सा level और जय हिन, जय वारत, धन्यवाद